मैं Noratram Loroli, आप देखना शुरू कर चुके हैं Ambedkarite People's Voice. Uttar Pradesh में आए चुनावी नतीजों ने विपक्ष को कटघरे में खड़ा कर दिया है। विपक्ष की जो पार्टियां हैं उनके अस्तित्व पर सवाल उठने लगे हैं, चाहे वो बीएसपी हो चाहे आरएलडी हो, ये तमाम राजनीतिक दलों पर आपको बता दें कि सवालिया निशान है, चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो। उत्तर प्रदेश के इन चुनावी नतीजों ने साफ कर दिया कि उत्तर प्रदेश में या बंगाल के और उत्तर प्रदेश के दोनों के चुनावी नतीजों को अगर कंपेयर करें तो ऐसा नजर आता है कि जनता ये चाहती है कि या तो स्पष्ट बहुमत हो या स्पष्ट विपक्ष हो और दूसरी पार्टियों की तरफ है वो वोट है वो नहीं फटना चाहिए। बीजेपी को रोकने वाला वोट एक तरफा जा रहा है और बीजेपी को जिताने वाला वोट एक तरफा जा रहा है, बाकी राजनीतिक दलों को वोट नहीं पड़ रहा है। दरअसल आपको बता दें कि क्या बहुजन समाज पार्टी वास्तव में वापस कमबैक कर सकती है, यह सवाल इस वक्त बहुजन समाज पार्टी से जुड़े हुए लोग और आपको बता दें कि जो ना जुड़े हुए लोग हैं वो भी पूछ रहे हैं। दरअसल इसका कारण भी है, बहुजन समाज पार्टी अगर कोई एक राजनीतिक दल होती तो शायद आपको बता दें कि अकाली दल, इनेलो जैसी पार्टियां जो कमज़ोर हुई है, जिन पर कोई सवाल नहीं करता, उस तरीके से कोई सवाल नहीं करता। लेकिन बहुजन समाज पार्टी एक गरीब व्यक्ति जो अपनी झोपड़ी पर नीला झंडा लगाना कांशीराम जी सिखाकर गए थे, उनकी उम्मीदें हैं। उन तमाम लोगों को भरोसा है बीएसपी में कि एक सत्ता परिवर्तित करके उनके समाज से आने वाला कोई व्यक्ति देश के सर्वोच्च पदवी पर पहुंच सके और उन्हें बीएसपी में यह सब कुछ नजर आने लगा था। बहुजन समाज पार्टी का गिरता हुआ ग्राफ इन तमाम लोगों की उम्मीदें तोड़ता है। बीएसपी किसी एक दल की या बीएसपी किसी एक व्यक्ति की नहीं बल्कि एक बहुत बड़े समुदाय की, वंचित वर्ग की उम्मीदों को कहीं ना कहीं तोड़ती नजर आ रही है। आपको बता दें कि क्या कमबैक बीएसपी कर सकती है, इसका जवाब जानने की जब कोशिश की गई तो साफ नजर आया कि बीएसपी कमबैक कर सकती है, लेकिन उसके पीछे सबसे बड़ा रिफॉर्म करना होगा। बहुजन समाज पार्टी के अंदर फिर से कांशीराम मॉडल को लाना ही होगा। कांशीराम जी का जो मॉडल था, जिस तरीके से वो चुनाव लड़ते थे, जो उनकी आइडियोलॉजी थी, जिस तरीके से वो चुनाव लड़ते थे, जिस तरीके से आपको बता दें कि उन्होंने संगठन को बनाकर रखा था, जो उनका संगठनात्मक ढांचा था, उन तमाम चीज़ों को अगर पार्टी में वापस लाया जाए तो बहुजन समाज पार्टी फिर से खड़ी हो सकती है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल इसके बाद ये खड़ा होता है कि क्या बहुजन समाज पार्टी उस को वापस लागू कर सकती है? क्या बीएसपी अध्यक्ष मायावती के अंदर आपको बता दें कि कांशीराम जी के मॉडल को फिर से लागू करने की कोई इच्छा शक्ति है? आखिर आपको बता दें कि अगर इच्छा शक्ति बीएसपी में नजर आए तो शायद कहीं ना कहीं बात बनती नजर आ सकती है। लेकिन उत्तराखंड में अभी चुनावी समीक्षा जिस तरीके से की गई और उसका प्रेस नोट आया, उसको पढ़कर ऐसा लगता है कि बीएसपी आपको बता दें कि अपनी राजनीति को नहीं बदलना चाहती, जिस तरीके से वो चल रही है उसी तरीके से आपको बता दें कि चलती रहेगी। हालांकि आपको बता दें कि बदलाव जरूरी होता है और किसी भी आपको बता दें कि साफ तरीके से है कि अगर किसी जगह पर पानी भरा हुआ है, ठहरा हुआ पानी आपको बता दें कि गंदा होने लगता है, खराब होने लगता है, और जो बहता हुआ पानी होता है, बदलने वाला पानी है, वो निर्बल नजर आता है, चाहे वो कितना भी गंदा क्यों ना हो। यही वजह होती है नदियों में, सागरों में और आपको बता दें कि नाली के अंदर। और बीएसपी को आपको बता दें कि बाबा साहब अंबेडकर के आइडियोलॉजी के ऊपर मान्यवर साहब कांशीराम जी ने एक बहुत विशाल समुद्र की तरह बनाया था और आप आपको बता दें कि वो धीरे धीरे सिमटता नजर आ रहा है। मिलेंगे किस वीडियो अपडेटों के साथ, तब तक आपसे लेते विदा। लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर करना।